Question number three, prove that the following are irrationals. First वाला पार्ट है वन अपॉन रूट टू, तो ये इरेशनल है, आपको प्रूव करना है। तो देखो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन किया था ना, रूट फाइव को इरेशनल प्रूव किया था, सेम उसी तरीके से हम कर सकते हैं, बस रूट फाइव की जगह वन बाई रूट टू है। उसी तरह से आप करते चले जाओगे और आपका सॉल्व हो जाएगा, लेकिन वो लेंदी है। दूसरा तरीका जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ईजी है, लेकिन उस मेथड को बताने से पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक मेथड और है जिससे अक्सर लोग सॉल्व करते हैं इस तरह के क्वेश्चन को। यानी अगर किसी इरेशनल नंबर का इन्वर्स दे दिया हो ना, तो उस मेथड से अक्सर लोग करते हैं, लेकिन वो मेथड सही नहीं है। कौन सा मेथड है? उसमें ये एज्यूम किया जाता है कि वन अपॉन रूट टू हमारा रैशनल है, तो इसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पर क्यू जो है हमारा जीरो के बराबर नहीं है और पी और क्यू आपके को प्राइम है। उसी तरह से कहानी जैसा हम देखते आ रहे हैं। अब यहाँ पर क्या करते हैं, रेसिप्रोकेटिंग बोथ साइड कर देते हैं, यानी दोनों साइड को उलट देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा और पी बाई क्यू क्या, क्यू बाई पी हो जाएगा। फिर ये कहा जाता है कि जैसे हमारा देखो पी बाई क्यू रैशनल है तो क्यू बाई पी भी रैशनल होगा, तो रैशनल तो रैशनल के बराबर ही होगा। इसका मतलब जो रूट टू है वो भी रैशनल है, लेकिन ऐसा तो होता नहीं कि रूट टू तो इरेशनल है। तो यहाँ से हमारा एजम्पशन गलत हो गया, इसका मतलब जो वन अपॉन रूट टू है वो इरेशनल है। लेकिन गलती यही होती है कि पी बाई क्यू तो चलो आपने रैशनल माना वो तो ठीक है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि क्यू बाई पी यानी उसका इन्वर्स ये भी रैशनल हो। रैशनल नंबर का इन्वर्स ज़रूरी नहीं है कि रैशनल ही हो। जैसे एक रैशनल नंबर है ज़ीरो, इसका इन्वर्स निकालो यानी वन अपॉन ज़ीरो, क्या ये रैशनल है? ये तो नॉट डिफाइंड है, ना रैशनल है ना इरेशनल है ना रियल है ना इमेजनरी है, कुछ नहीं है, ये डिफाइंड ही नहीं है ये। तो ज़ीरो तो हमारा रैशनल था, लेकिन इसका हमने इन्वर्स कर दिया तो नॉट डिफाइंड आया, रैशनल नहीं आया। क्यू को हम ज़ीरो के बराबर क्यों नहीं मानते? ये जो हम लिखते हैं Q not equal to zero, ये क्यों लिखते हैं? क्योंकि अगर क्यू ज़ीरो हो गया तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, तो उस केस में पी बाई क्यू आपका रैशनल नहीं रह जाएगा। पी के लिए हम ये कंडीशन नहीं लगाते क्योंकि पी जीरो हो सकता है, जीरो अपॉन वन कर दो तो आंसर आपका जीरो आएगा और जीरो आपका रैशनल है, तो पी जीरो हो सकता है। लेकिन जैसे ही आप इन्वर्ट करोगे और पी मान लो जीरो हो गया तो ये इरेशनल हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, अक्सर जगह पर आपको यही सोल्यूशन मिल जाएगा कि पी बाई क्यू मान लिया, उलट दिया, क्यू बाई पी हो गया, ये रैशनल वो भी रैशनल, रूट टू भी रैशनल, बात गलत हो गई, काम खत्म। लेकिन ये गलत है। अब सही वाला मेथड कौन सा है? एक तो वो जैसा कि फर्स्ट वाला क्वेश्चन किया है, दूसरा जो शॉर्ट वाला मेथड है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर इस चैनल पे आपको सही चीज़ें बताई जाएंगी ताकि सही नॉलेज आपको मिल सके। उसी तरह से हम करेंगे, पहले वन बाई रूट टू को रैशनल एज्यूम कर लेंगे। Let us assume that one by root two is rational, that is we can find co prime P and Q, जहां पर क्यू जीरो के बराबर नहीं है, such that one upon root two equal है पी बाई क्यू के। तो वन बाई रूट टू का अगर रैशनल माना है तो ये पी बाई क्यू के बराबर होगा, क्योंकि रैशनल को हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू आपके को प्राइम है, Q not equal to zero है। अभी जो वन अपॉन रूट टू है यानी डिनोमिनेटर में हमारा इरेशनल है, रूट टू इरेशनल होता है कि नहीं, इसको रैशनलाइज करेंगे। रैशनलाइज करना आप जानते हो, तो आप लिखोगे Rationalising denominator of one by root two we get, rationalise करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, कैसे रैशनलाइज करते हैं, डिनोमिनेटर में जो सर्ड होता है उसी को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी वन बाई रूट टू है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर क्या है, रूट टू है, तो root two upon root two इस तरह से हम कर देंगे। तो root two divided by root two आपका वन होता है, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वही रहेगा, यानी ये वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। ये बराबर होगा पी बाई क्यू के। अब वन और रूट टू यानी न्यूमरेटर न्यूमरेटर आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आपका हो जाएगा रूट टू और रूट टू और रूट टू मल्टीप्लाई होगा तो ये टू हो जाएगा इक्वल पी बाई क्यू। यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि रूट टू इक्वल है, टू उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा टू पी बाई क्यू के। अब देखो यहाँ क्या हो रहा है, पी बाई क्यू हमारा रैशनल है, टू भी हमारा रैशनल है, टू पी बाई क्यू से मल्टीप्लाई होगा तो दो रैशनल आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो वो रैशनल ही होता है जो आंसर आएगा। तो यानी ये जो पूरा टर्म है वो रैशनल है। अगर ये रैशनल है तो हमारे हिसाब से रूट टू भी रैशनल होगा, जबकि सच्चाई इससे अलग है, रूट टू रैशनल नहीं होता, इररैशनल होता है। तो आप आगे लिखोगे since p and q are integer we get two p by q is rational and so root two is rational, यानी इस हिसाब से रूट टू भी रैशनल हुआ। But this contradict the fact that root two is irrational, लेकिन रूट टू तो इरैशनल होता है, हमारे हिसाब से रैशनल आ रहा है। This means our assumption that one by root two is rational is wrong, so we conclude that one by root two is irrational. तो इस नतीजे पे हम पहुंच रहे हैं कि वन बाई रूट टू आपका इरैशनल है। तो ये सही तरीका है, इस तरीके से आपको पूरा लिख के दिखाना है। अब इसका सेकंड वाला पार्ट है सेवन रूट फाइव, पहले एज्यूम करेंगे, let us assume that seven root five is rational, that is we can find co prime p and q जहां क्यू नॉट इक्वल टू है जीरो के, such that seven root five बराबर होगा पी बाई क्यू के। अब सेवन को दूसरी साइड भेज दो तो रूट फाइव बराबर हो जाएगा पी अपॉन सेवन क्यू के। तो पी बाई क्यू हमारा रैशनल है, सेवन भी रैशनल है, तो ये total p upon seven q भी रैशनल होगा। उसके बाद वही सेम स्टेटमेंट आप लिखोगे जैसा कि फर्स्ट वाले पार्ट में हमने लिखा था, बस वैल्यू यहाँ चेंज हो जाएगी। Since p and q are integers we get p upon seven q is rational and so root five is rational. अगर p upon seven q rational है तो इसी के इक्वल टू रूट फाइव वो भी रैशनल हो जाएगा। But this contradicts the fact that root five is irrational. This means our assumption that seven root five is rational is wrong. So we can conclude that seven root five is irrational. तो ये प्रूव हो गया हमारा। थर्ड वाला पार्ट देख लेते हैं, सिक्स प्लस रूट टू, ये सेम जैसा हमने सेकंड वाला क्वेश्चन किया था उसी तरह से बिल्कुल होगा। तो सेकंड वाला पूरा कंटेंट मैंने यहाँ कॉपी कर लिया है, बस इसी में हम चेंज करते जाएंगे क्योंकि वहाँ three plus two root five था, यहाँ सिक्स प्लस रूट टू है। Let us assume that six plus root two is rational, वही पूरा स्टेटमेंट, जहाँ पर चेंजेस है बस वहीं पर मैं चेंज कर दे रहा हूँ। सिक्स प्लस रूट टू ये पी बाई क्यू के बराबर होगा, सिक्स को उधर भेज देंगे तो ये माइनस हो जाएगा, तो रूट टू इक्वल हो जाएगा p minus six q upon q के। अब पी और क्यू इंटीजर है इसीलिए p minus six q upon q ये रैशनल होगा। इस हिसाब से जो रूट टू है वो भी रैशनल हुआ, लेकिन फैक्ट ये है कि रूट टू हमारा इरेशनल होता है, इसीलिए जो हमने अज्यूम किया है six plus root two rational है, ये रॉन्ग है। तो यहाँ से हम कंक्लूड कर सकते हैं कि सिक्स प्लस रूट टू क्या है, इरेशनल है। तो थर्ड वाला पार्ट हमारा हो गया। और भी क्वेश्चन के सोल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.